Hello everyone, welcome back to my channel Pragya Education Society. आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं हिंदी व्याकरण भाग के कुछ ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं वो बताऊंगे। और जो दो वीडियो में मैंने बताया है गदखंड और पदखंड, उसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे पूरे सौ सौ क्वेश्चन थे, मैंने उनको बताया है। आप लोग वो वीडियो प्लीज़ देखिएगा। और अब ये थर्ड पार्ट है इस वीडियो का, हिंदी पार्ट थर्ड है। इसमें मैं व्याकरण भाग के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो बताऊंगी। ये जितने भी क्वेश्चन मैं बता रही हूँ ना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग प्लीज़ इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में आएगा ही आएगा। ठीक है, तो चलिए, क्वेश्चन बहुत ही लॉन्ग है, बड़ा सॉरी सौ है, इसीलिए हमको जल्दी देखना पड़ेगा। चलिए तो आज का क्लास शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, धर्म शब्द का विशेषण क्या है? धर्म शब्द का विशेषण क्या होता है? धार्मिक, आध्यात्मिक, अधार्मिक, कर्मकांडी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर क, धार्मिक। अगला है, नमक शब्द का विशेषण क्या होता है? नमक का विशेषण क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर क इसका सही है, नमकीन। अगला है, व्युत्पत्ति की दृष्टि से संज्ञा के कितने भेद होते हैं? व्युत्पत्ति की दृष्टि से संज्ञा के भेद पूछ रहा है, तो व्युत्पत्ति की दृष्टि से संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तीन होते हैं। ऑप्शन नंबर क इसका बिल्कुल सही है। अगला है, अर्थ की दृष्टि से शब्द के कितने भेद हैं? अर्थ की दृष्टि से दो, आठ, दस, चार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर क, दो। अगला है, जल का निर, जल का निर, लिंग निर्णय करें। जल का लिंग निर्णय क्या होगा? स्त्रीलिंग, उभयलिंग, पुल्लिंग, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ख, पुल्लिंग। जल क्या है? पुल्लिंग है। अगला है, परीक्षा का लिंग निर्णय। तो परीक्षा क्या है? परीक्षा स्त्रीलिंग शब्द है, ख इसका सही होगा। अगला है, जी का लिंग निर्णय करें। जी का क्या होगा? तो जी एक पुल्लिंग शब्द है, ऑप्शन नंबर क इसका सही होगा। अगला है, छात्रावास का लिंग निर्णय करें। छात्रावास का लिंग निर्णय करना है तो छात्रावास क्या है? पुल्लिंग है, ऑप्शन नंबर क इसका सही है। अगला है, आत्मा का लिंग निर्णय करें। आत्मा क्या है? आत्मा क्या है? आत्मा स्त्रीलिंग है, ऑप्शन नंबर ख इसका बिल्कुल सही है आंसर। अगला है, आस्तिक का विलोम शब्द लिखें। आस्तिक का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? नास्तिक, ऑप्शन नंबर ख इसका सही है। अगला है, जीवन का विलोम क्या होगा? जीवन का मरण। जीवन का क्या हो जाएगा? मरण। बाढ़ का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? सूखा। अगला है, गणेश का पर्यायवाची क्या होगा? गिरीश, गिरजा, गिरिजा शंकर, गिरिजानंदन। तो गणेश का पर्यायवाची क्या होगा? गिरिजानंदन, ऑप्शन नंबर घ इसका राइट है।
अगला है सूर्य का पर्यायवाची लिखे। सूर्य का पर्यायवाची चांद, आकाशदीप, सूर्य, पिंड, दिनेश। तो क्या होगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर घ, दिनेश। विद्यालय का संधि विच्छेद करना है। विद्या का, विद्यालय का संधि विच्छेद तो क्या हो जाएगा? विद्या जोड़ आलय यानी कि विद्यालय, विद्यालय का संधि विच्छेद हुआ। अगला है गुरु प्रदेश का संधि विच्छेद क्या होगा? गुरु प्रदेश, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ग, गुरु प्लस उपदेश, गुरु जोड़ उपदेश यानी गुरु उपदेश। अगला है हाथ मलना मुहावरे का अर्थ स्पष्ट करें। हाथ मलना, हाथ साफ करना, हाथ मिलाना, हाथ रगड़ना, पछताना। तो हाथ मलना का क्या होगा? ऑप्शन नंबर घ इसका सही होगा, पछताना। अगला आप देखते हैं कान देना मुहावरे का अर्थ क्या है? सावधान होना, ध्यान देना, प्रतीक्षा करना, बहकाना। तो कान देना यानी ध्यान देना, ऑप्शन नंबर ग इसका सही है। अगला है घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ स्पष्ट करें। रोशनी करना, आनंद मनाना, मन चंचल होना, दिवाली मनाना। तो घी का दिए जलाना का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ग, आनंद मनाना। ठीक है, अगला क्वेश्चन, आचरण का लिंग निर्णय करें। आचरण का लिंग निर्णय करना है। आचरण पुल्लिंग शब्द है, ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा। अगला है दहेज का लिंग निर्णय करें। दहेज का, तो दहेज भी पुल्लिंग है, ऑप्शन नंबर ख इसका सही होगा। दहेज क्या है? पुल्लिंग है। अगला है पुस्तक का लिंग निर्णय, तो पुस्तक क्या है? स्त्रीलिंग है, ऑप्शन नंबर ख इसका सही है। अब एक कारक के कितने भेद हैं? कारक के कितने भेद होते हैं? पाँच, छः, सात, आठ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ग, सात। कारक के सात भेद होते हैं। अगला है विशेषण के कितने भेद हैं? पाँच, तीन, चार, छः। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ख, तीन। काल के कितने भेद होते हैं? दो, चार, तीन, पाँच। तो काल के कितने भेद होंगे? ऑप्शन नंबर ग इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग तीन। अब है निम्नलिखित में सोना का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? लोहा, कनक, जागना, सो जाना। तो सोना का पर्यायवाची क्या होगा इनमें से? कवक। अगला है सरस्वती का पर्यायवाची शब्द बताएं। लक्ष्मी, दुर्गा, काली, शारदा। तो सरस्वती का पर्यायवाची क्या होगा? शारदा होगा, ऑप्शन नंबर घ इसका बिल्कुल सही है। अगला है पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द लिखे। पृथ्वी, तो पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पाथेय, भूपति, भूमि, भूधर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग, भूमि। अगला है दांत कोटी, दांत काटी रोटी होना मुहावरे का अर्थ स्पष्ट करें। मित-, ऑप्शन है मित्रता होना, दांत रोटी का संभावना, संबंध होना, शत्रुता होना, इनमें से कोई नहीं।
तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर क, मित्रता होना। दांत काटी रोटी होना का अर्थ क्या होगा? मित्रता होना। अगला है पीठ दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या है? हरा देना, साथ देना, हार कर भाग जाना, मर जाना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ख, हार कर भाग जाना, भाग जाना यानी पीठ दिखा देना, हार कर भाग जाना। अगला है दिगंबर का संधि विच्छेद बताए। दिगंबर का क्या होगा? दीक जोड़ अंबर। ऑप्शन नंबर घ इसका सही है, दीक जोड़ अंबर, दिगंबर, दिगंबर। ठीक है, अगला देखते हैं हम लोग, पवित्र का संधि विच्छेद क्या होगा? पवित्र का पो जोड़ इत्र यानी कि पवित्र। पो जोड़ इत्र को हम लोग अलग करके इसे जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? पवित्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा। अगला है परीक्षा का संधि विच्छेद करें। परीक्षा का क्या होगा संधि विच्छेद? परि जोड़ इच्छा यानी कि परीक्षा। ऑप्शन नंबर क इसका सही है। अगला है संधि कितने प्रकार के होते हैं? संधि है जो कितने प्रकार के होते हैं? पाँच, दो, तीन, चार। तो संधि कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। अगला है अस्त का विलोम क्या है? अस्त, उदय, आगमन, पस्त, सुस्त। तो अस्त का विलोम क्या होगा? उदय। अस्त यानी डूबना, इस उदय मतलब उगना। अगला है स्थूल का विपरीतार्थक है। स्थूल का विपरीतार्थक शब्द क्या है? जंगम, सूक्ष्म, जड़, चेतन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग होगा सूक्ष्म। अगला है चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द क्या है? चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द चांदनी, रोहित, रूपा, शशि। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर घ, शशि। अगला है मोती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ऑप्शन है मुक्ता, सीप, प्रवाल, विटप। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर क, मुक्ता। मोती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? मुक्ता। अगला है आस्तीन का सांप होना मुहावरे का अर्थ क्या है? ऑप्शन है सांप खोजना, शत्रुता करना, घर में छिपा शत्रु, दोस्ती करना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग, सॉरी ऑप्शन नंबर ख इसका होगा घर में छिपा शत्रु। आस्तीन का सांप यानी घर में छिपा शत्रु। अगला है एक आंख से देखना। एक आंख से देखने का अर्थ क्या होगा? दूर तक देखना, समान रूप से देखना, निशाना लगाना, घृणा करना। तो क्या होगा? समान रूप से देखना, एक आंख से देखना यानी समान रूप से देखना। अगला है नयन का संधि विच्छेद क्या होगा? न जोड़यन, ने जोड़यन, ने जोड़ अन, न जोड़ना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ख, ने जोड़ अन यानी नयन। अगला है निश्चल का संधि विच्छेद क्या होगा? तो निश्चल का हो जाएगा निह जोड़ चल, निश्चल, निश्चल। ऑप्शन नंबर घ इसका बिल्कुल राइट होगा।
अगला है अनुसरण में कौन सा उपसर्ग है? अनुसरण में कौन उपसर्ग है? उपसर्ग किसे कहते हैं? जो शब्द के पहले जुड़ता है उसे उपसर्ग कहते हैं। तो चूज कीजिए इसमें कौन है, तो अनु होगा ना, इसका ऑप्शन नंबर ग अनु। पहले शरण लास्ट में अनु, इसका उपसर्ग जुड़ गया है तो अनुसरण हो गया है, तो इसका उपसर्ग क्या होगा? अनु, ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा। अगला है पढ़ाई में कौन सा प्रत्यय है? प्रत्यय कब जुड़ता है? शब्द के अंत में प्रत्यय जुड़ता है। तो पढ़ाई क्या हो जाएगा इसमें? पढ़ाई, आई आ रहा है ना, तो ये ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा, पढ़ाई, इसमें प्रत्यय कौन है? आई जुड़ा हुआ है। अगला है चंद्रमुख कौन समास है? चंद्रमुख, ऑप्शन है तत्पुरुष, द्वंद्व समास, कर्मधारय, द्विगु समास। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ख कर्मधारय समास है। अगला है लंबोदर कौन सा समास है? लंबोदर, ऑप्शन है द्वंद्व, द्विगु, कर्मधारय, बहुव्रीहि। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर घ होगा बहुव्रीहि। ठीक है, अगला है कनक का अर्थ क्या होता है? कनक, तो कनक का इसका पहले भी क्वेश्चन था, कनक का अर्थ क्या होगा? सोना होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दूध का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन है शर, क्षीर, सायक, उत्स। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ख होगा क्षीर। दूध का पर्यायवाची क्या होगा? क्षीर होगा। अगला है गाल बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? गाल बजाना, ऑप्शन है रोना, झूठ बोलना, व्यर्थ में डींग हाँकना, हंसना। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ख होगा व्यर्थ में डींग हाँकना यानी गाल बजाना। अगला है गले मढ़ना मुहावरा का अर्थ क्या है? ऑप्शन है सुंदर दिखना, आरोप लगाना, तारीफ करना, प्रलाप करना। यानी क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा आरोप लगाना। गले मढ़ना यानी जबरदस्ती आरोप लगाना, ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा। अगला है सदवानी का संधि विच्छेद है। सदवानी का संधि विच्छेद क्या होगा? तो सदवानी का संधि विच्छेद सत्य जोड़ वाणी, सद, सदवानी, इसका संधि विच्छेद यह होगा सत्य जोड़ वाणी और सदवानी। ऑप्शन नंबर घ इसका सही है। अगला है अलिंगन का विलोम क्या है? अलिंगन का विलोम शब्द ऑप्शन में दिया हुआ है, देखिए विरह, व्यथा, पीड़ा, दुख। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर क होगा विरह। अगला है अंबर का विपरीतार्थक है। अंबर का विपरीतार्थक यानी उल्टा शब्द, अवनी, धरा, पृथ्वी, धरती। तो अंबर का विपरीतार्थक क्या होगा? ऑप्शन नंबर क होगा अवनी। अगला है विद्यालय का संधि विच्छेद क्या है? विद्यालय का संधि विच्छेद विद्या जोड़ आलय यानी कि विद्यालय, ऑप्शन नंबर ख इसका सही आंसर है, विद्या जोड़ आलय विद्यालय। अगला है संचय का संधि विच्छेद क्या होगा? तो सम जोड़ चय बराबर संचय, सम जोड़ चय बराबर क्या हो जाएगा? संचय।
ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा। अब है यथोचित का संधि विच्छेद क्या होगा? यथोचित यानी इसमें क्या, यथा जोड़ उचित अथोचित, यथा जोड़ उचित अथोचित। ठीक है, अगला देखते हैं हम, नीरव का संधि विच्छेद क्या है? नीरव का संधि विच्छेद क्या है? ऑप्शन है नीर जोड़ व, निह जोड़ र, निह जोड़ र, निह जोड़ र। तो नीरव का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग होगा, नी जोड़ र नीरव। ठीक है, अगला है तथापि का संधि विच्छेद क्या होगा? तो तथापि का होगा तथा जोड़ अपि तथापि। ठीक है, अगला है अब अतिशय में कौन सा उपसर्ग है? अतिशय में उपसर्ग कौन सा जुड़ा हुआ है? तो कौन सा जुड़ा हुआ है? ऑप्शन नंबर ग अति, बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ग। अगला है स्वागत में उपसर्ग है, स्वागत में कौन सा उपसर्ग है? सु, सर्ग, आ, अक। तो स्वागत में कौन सा उपसर्ग है? सु, ऑप्शन नंबर क इसका सही होगा। अगला है प्रभुता में कौन सा प्रत्यय है? प्रभुता में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन है ता, आह, अम, अक। तो प्रभुता में वो प्रत्यय किसे कहते हैं? जो लास्ट में जुड़ता है, शब्द के अंत में जुड़ता है। तो क्या जुड़ा हुआ है इसमें? प्रभु और जो ता जुड़ा हुआ है, तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर क सही होगा, ता। ठीक है, अगला देखते हैं हम, गायक में प्रत्यय है, गायक में कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है? तो आयक, गायक, आयक जुड़ा हुआ है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग सही आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाछे खिलना मुहावरा का अर्थ क्या है? बाछे खिलना, ऑप्शन है जीतना, अत्यंत प्रश्न होना, आगे निकल जाना, परिवर्तन होना। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग होगा, अत्यंत प्रश्न होना। ठीक है, अगला है हाथ पैर मारना मुहावरा का अर्थ है हाथ पैर मारना, हार मान लेना, पैर से मारना, हाथ से मारना, काफ़ी प्रयत्न करना। तो क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर घ होगा, काफ़ी प्रयत्न करना, हाथ पर मारना यानी काफ़ी प्रयत्न करना। ठीक है, अगला देखते हैं अब, लेने के देने पड़ना मुहावरा का अर्थ है। लेने के देने पड़ना, लाभ के बदले हानि, लाभ होना, काफ़ी प्रयत्न करना, हानि होना। तो इसका आ, मतलब क्या हो जाएगा? लाभ के बदले हानि। ऑप्शन नंबर का इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है सोमवार संज्ञा है, सोमवार कौन संज्ञा है? जातिवाचक, भाववाचक, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक। तो सोमवार क्या है? व्यक्ति का बोध करता है ना, तो क्या हो जाएगा? ये व्यक्तिवाचक हो जाएगा। ठीक है, अगला है घर क्या है? घर कौन सा संज्ञा है? व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, द्रव्यवाचक है, समूहवाचक है। तो क्या होगा? घर जातिवाचक हो जाएगा, क्योंकि पूरे जाति का बोध करता है। ठीक है, अगला है अब राम कलम से लिखता है में से किस कारक की विभक्ति है? राम कलम से लिखता है, जैसे कर्ता ने कलम को करण से होता है ना, तो ये कौन सी विभक्ति है? करण से।
जुड़ाव है ना यहाँ पे, इसलिए करण से, राम कलम से लिखता है यानी करण से, तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ग सही होगा। ठीक है, अगला है गीला का विलोम क्या होगा? गीला, तो गीला का क्या हो जाएगा? ऑप्शन दिया हुआ है गड़ा, कड़ा, सूखा, नरम, इनमें से कोई नहीं, तो गीला का क्या हो जाएगा? सूखा। ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा। ठीक है, अगला है अब उग्र का विलोम होगा। उग्र का विलोम शब्द क्या होगा? ऑप्शन है तेज, साधु, शीत, सौम्य। तो उग्र का क्या होगा विलोम? सौम्य। ऑप्शन नंबर घ इसका सही है। अगला है जागरण का विपरीतार्थक शब्द क्या है? जागरण का विपरीतार्थक शब्द क्या है? निंद्रा, जागना, सोना, जगाना। तो जागरण का क्या होगा विपरीतार्थक? ऑप्शन नंबर क होगा निद्रा। ठीक है, अगला है भूत का विपरीतार्थक शब्द क्या है? भूत, आ, भूत का विपरीतार्थक शब्द भय, भविष्य, प्रेत, इनमें से कोई नहीं, तो भूत का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ग भविष्य, भूत यानी पास्ट। ठीक है, अगला है मैं खाना खा चुका हूँ तब वह आया, वाक्य में क्या मिश्र है? इसको वाक्य में क्या है? सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य है, कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ख मिश्र वाक्य है। ठीक है, अगला है चतुर्थ शब्द है। चतुर्थ शब्द क्या है? तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज। तो चतुर्थ शब्द क्या है? तद्भव है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, खिड़की शब्द है, खिड़की, देशज, विदेशज, तद्भव, तत्सम। तो खिड़की क्या है? देशज है। ऑप्शन नंबर क इसका बिल्कुल सही है। अगला है बखूबी कौन समास है? बखूबी कौन समास है? ऑप्शन है द्वंद्व, अव्ययी भाव, द्विगु, कर्मधारय। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग होगा अव्ययी भाव। ठीक है, अगला क्वेश्चन, रस भरा कौन समास है? रस भरा कौन समास है? ऑप्शन है कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष, द्विगु। तो क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर ख होगा तत्पुरुष। अगला, राजभवन कौन समास है? ऑप्शन है द्विगु, कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर क होगा द्विगु। अगला है धर्माधर्म समास है, द्विगु, कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष। तो इसका क्या आंसर होगा? ऑप्शन नंबर ख होगा द्वंद्व। अगला क्वेश्चन है त्रिभुवन कौन सा समास है? त्रिभुवन, तत्पुरुष, द्विगु, अव्ययी भाव, कर्मधारय। तो त्रिभुवन कौन सा समास है? द्विगु है। अगला है जो कहा ना जा सके उसे वो क्या कहलाता है? अकहनीय, अकथनीय, न कहनीय, इनमें से कोई नहीं। तो जो कहा ना जा सके उसे क्या कहेंगे? अकथनीय, जो कहने लायक ही ना हो। ठीक है, अगला जिसका कोई साथ ना हो, जिसका कोई साथ ना हो, ना नानाथ, अनाथ, शनाथ, बिनानाथ। तो इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग अनाथ, ऑप्शन नंबर ग सही होगा।
अगला है क्रम का विशेषण है, क्रम का विशेषण क्या है? तो क्रम का विशेषण क्या हो जाएगा? क्रमिक। ऑप्शन नंबर ग इसका सही होगा। इसमें रिक्त स्थानों को चूज करना है, ठीक है। देखिए पहला है सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं, ये आपके चैप्टर से लिया हुआ है गद्यखंड से, ठीक है। सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका क्या प्रकट नहीं होता, तो क्या प्रकट नहीं होता उनका विचार तो हो ही नहीं सकता, गुण दोष। इसका सही आंसर हो जाएगा गुण दोष, ठीक है। अगला है मानव डैश मानव और धर्माध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, सुविधा भोगी वसुंधरा भोगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, सॉरी ऑप्शन नहीं, वसुंधरा भोगी हो जाएगा, ठीक है। तीन नंबर है आदमी यथार्थ को जीता ही नहीं डैश को रचता भी है, आदर्श यथार्थ। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर, सॉरी ऑप्शन नहीं होगा, यथार्थ ही होगा। आदमी यथार्थ को जीता ही नहीं बल्कि क्या करता है, यथार्थ को रचता भी है, ठीक है। अगला है डैश सो पुरुख जस कीर्ति जस जासु, तो धनी, धनी सो पुरुख जस कीर्ति जासु, ठीक है। अगला है थपकी दे दे जिसे क्या भगाया सुलाया, तो क्या हो जाएगा? सुलाया, थपकी दे दे जिसे सुलाया। अगला है लता की लोकप्रियता का मुख्य मर्म यह डैश ही है, क्या है? गानपन। लता के लोकप्रियता का मुख्य मर्म क्या है? गानपन। अगला है सूर्य डैश को खो जाता है, अंधकार को कि अंधेरा को, तो सूर्य डैश किसको खो जाता है? अंधकार को खो जाता है। अगला है सूबेदारनी के बेटे का नाम क्या होता है? कीरत सिंह बोधा। तो सूबेदारनी के बेटे का नाम क्या होता है? बोधा होता है ना, तो इसमें बोधा होगा, ठीक है। अगला है मेरा खोया हुआ डैश अब तक मेरे पास ना आया, खिलौना या बिछौना, तो ये खिलौना होगा। ये किस चैप्टर से लिया हुआ है? प्यारे नन्हे बेटे से लिया हुआ है, जिसकी राइटर कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान है, ठीक है। तो इसका क्या होगा? मेरा खोया हुआ खिलौना अब तक मेरे पास ना आया, ठीक है। अगला है संतो देखत डैश बौड़ाना, संतो देखत डैश बौड़ाना, जग या पग, तो इसका हो जाएगा जग, संतो देखत जग बौड़ाना। अगला है तुलसीदास कवि हैं, क्रांतिकारी सामान्यवादी, तो तुलसीदास कैसे कवि है? सामान्यवादी हैं। अगला है, और देखिए यहाँ चैप्टर के जो भी लेखक है उनका नाम भी दिया हुआ है, तो अभी हम लोग ये भी लिख देख, देख, देख लेते हैं। बातचीत सबसे फर्स्ट चैप्टर है, इसके लेखक कौन है? बालकृष्ण भट्ट। सेकंड चैप्टर है उसने कहा था, इसके लेखक कौन है? श्री चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तीसरा चैप्टर है संपूर्ण क्रांति, इसके लेखक कौन है? जयप्रकाश नारायण। फोर्थ चैप्टर है अर्धनारीश्वर, इसके लेखक है रामधारी सिंह दिनकर। अगला फाइव चैप्टर है रोज, इसके लेखक कौन है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन। सिक्स चैप्टर है एक लेख और एक पत्र, जिसके लेखक कौन है? भगत सिंह। सातवां चैप्टर है ओ सदा नीरा, इसके लेखक कौन है? जगदीश चंद्र माथुर। आठवां चैप्टर है सिपाही की माँ, इसके लेखक कौन है? मोहन राकेश, ठीक है। ये लेखक का नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है।
अब नौवां चैप्टर है प्रगीत और समाज, जिसके लेखक कौन है? नामवर सिंह। जूठन के लेखक कौन है? ओम प्रकाश वाल्मीकि। ग्यारह चैप्टर हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है? मलयज। बारह में तिरिच, इसके लेखक कौन है? उदय प्रकाश। तेरह में है शिक्षा, इस, इसके लेखक कौन है? जय कृष्णमूर्ति। अब ये काव्यखंड भी देख लेते हैं। काव्यखंड में करबक के लेखक कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी। पद के सूरदास, एक और पद है उसके तुलसीदास। छपै के हैं नाभादास। कवित के हैं भूषण। तुमुल कोलाहल कलह में के हैं जयशंकर प्रसाद। पुत्र वियोग के कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान। उषा के कौन है? शमशेर, शमशेर बहादुर सिंह। जन जन का चेहरा एक, जन जन का चेहरा एक किसका है? गजानन माधव मुक्तिबोध का। अधिनायक रघुवीर सहाय। प्यारे नन्हे बेटे को विनोद कुमार शुक्ल। हार जीत अशोक वाजपेयी। गांव का घर ज्ञानेंद्रपति। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखेंगे। हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग ये इसमें जितना भी क्वेश्चन मैं बताई हुई हूँ आप लोग इसको याद कर जाइए, क्योंकि ये बहुत ही VVI questions है।